एक रात मामी के कपड़े पहनकर मामा के कमरे में गई तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई कि जब वो पूरी रात मुझे मामी समझकर, मेरा नाम सुमैरा है और मेरी यह कहानी सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे कि किस तरह खेल ही खेल में एक रात मैं मामी बनकर अपने मामू के कमरे में चली गई और सारी रात मामू ने मेरे साथ ही ये मंजिर में ना जाने मैं कितने महीनों से देख रही थी और अब तो मुझे जलन के साथ साथ तजस्सुस भी होने लगा था कि मामी हर जुमेरात की रात ऐसा क्या करती है कि जो अगले ही सुबह मामू उन्हें पांच हजार रुपये पकड़ा देते हैं। पांच हजार कोई मामूली रकम तो नहीं थी। मैंने तो कभी पांच सौ भी एक साथ हाथ में नहीं पकड़े थे। मेरी बहुत सारी ज़रूरियात और ख्वाहिशात हमेशा अधूरी रह जाती थी और मैं चाहती थी कि मेरे पास भी इतने पैसे आ जाए ताकि मैं भी अपनी मर्जी से अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सकूं। लेकिन ये मुमकिन ही नहीं था क्योंकि मैं मामा मामी के दर पर पड़ी हुई थी। इसीलिए जब भी मैं मामू को मामी पर ऐसे पैसे लुटाता देखती तो मेरे दिल में एक हसरत पैदा हो जाती। एक दिन मामी ने मुझे किसी काम से बाजार भेजा तो मैं पड़ोस वाली रानू के साथ बाजार चली गई। वहां मेरी नज़र एक सुर्ख रंग के कढ़ाई वाले जोड़े पर पड़ी तो मैं पलकें झपकाना भूल गई। मैंने कभी इतना खूबसूरत जोड़ा नहीं पहना था। कीमत पूछने पर पता चला कि ये पांच हजार का है और दुकान वाला एक पाई भी कम करने को तैयार नहीं था। मैंने थोड़ी थोड़ी करके जो पैसे जोड़े थे वो सब मिलाकर भी कोई आठ सौ बनते थे। मेरा उतरा हुआ चेहरा देखकर रानू कहने लगी, तेरा मामू तो बहुत अमीर है, सुमेरा उसे क्यों नहीं कहती कि वो तुझे तेरी मर्जी और जरूरत की चीजें दिलवा दे। रानू की बात सुनकर मेरे दिल पर आंसू गिरने लगे। मैं उसे क्या बताती कि मेरी मामू पैसों के मामले में तो बहुत अमीर है, लेकिन दिल के बहुत ही छोटे हैं। पता नहीं इतने अरसे से वो किस तरह मेरे वजूद को खामोशी से अपने घर में बर्दाश्त कर रहे थे, वरना मामी तो दिन रात उन्हें यही सब सबक सिखाती थी कि वो मेरा हाथ पकड़कर मुझे घर से बाहर कर दें, क्योंकि उनका इकलौता लाडला बेटा शान मुझ पर दिल हार बैठा था। और ये बात मामी से किसी सूरत में बर्दाश्त नहीं थी कि मैं उनके इकलौते बेटे की जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। वो हमेशा मुझे यही बात कहकर मेरी ही नजरों में गिरा देती कि तुझे तो तेरी माँ ने नहीं अपनाया, हम तो फिर भी तुझे अपने घर में रखकर दो वक्त की रोटी खिला रहे हैं। और यह बात सुनकर मेरा दिल टूट जाता। मामी की बात में कोई झूठ नहीं था, लेकिन फिर भी मुझसे यह बात बर्दाश्त नहीं होती थी और मेरा दिल चाहता कि मैं मामी का मुंह नोच लूं। मैं अपनी ही सोचों में गुम खड़ी थी कि रानू ने मुझे जोर से हिलाया और कहने लगी कि अगर पैसे नहीं है तो वापस चलो ना, कब तक इसी जोड़े पर नजर जमाए खड़ी रहोगी? तुम्हारे इस तरह देखते रहने से दुकान वाले को तुम पर तरस नहीं आ जाएगा।
रानू की बात सुनकर मैं उदासी से मुस्कुराई और अपना दिल उसी जगह पर छोड़कर वो जल कदमों से घर लौट आई थी। ऐसा पहली दफा नहीं हुआ था कि जब मुझे कोई मनपसंद चीज छोड़नी पड़ी हो। बचपन से लेकर आज तक तकरीबन हर चीज ही मैंने इसी तरह दिल महसूस कर छोड़ दी थी, क्योंकि मैं अच्छी तरह जानती थी कि मुझ जैसी लड़कियों की जिंदगी में ख्वाहिशात की कोई जगह नहीं होती। मेरे घर पहुंचते ही मामी मुझ पर गुस्सा होने लगी कि इतना सा सौदा लेकर पूरे दो घंटे लगाकर वापस आई हो, पता नहीं कहां कहां घूमती है, किस किसी के चक्कर में पड़ी हुई है। जब से तू जवान हुई है मुझे तेरी ही फिक्र सताती रहती है कि कहीं तू हमारे मुंह पर कालक न पोत दे। मामी की बात सुनकर मेरी आंखों में आंसू आने लगे थे। शान उसी वक्त पे यूनिवर्सिटी से आया था। मामी की बात सुनकर वो नाराजगी से कहने लगा, अम्मा सुमेरा तुम्हारे ही काम से बाजार गई थी ना? अगर तुम्हें इतना ही सौदा मंगवाना हो तो मुझसे कह दिया करो, मैं वापसी में लेता आया करूंगा। इस बेचारी को कहा धूप में अकेले भेज देती हो। शान की इस बात पर तो मामी का और पारा गर्म हो गया और वो तनक कर कहने लगी कि बड़ा जादू चला रखा है इस लड़की ने तेरे ऊपर, तुझे क्या मालूम है ये कैसी बदजात है और क्यों ना हो, आखिर जिस माँ का खून है उसे भी अपना रंग तो दिखाना ही है ना। पता नहीं क्यों हमने इसे अपने घर पनाह दे रखी है। मुझे तो खौफ ही आता है कि ये कभी कुछ ऐसा ना कर बैठे और हम दुनिया को मुंह दिखाने के लायक ना रहे। इससे पहले कि मामी मजीद मेरे किरदार पर कीचड़ उछालती, शान उन्हें जबरदस्ती हाथ पकड़कर उनके कमरे में ले गया था और मैं आंसू बहाती बावर्ची खाने में आ गई थी। सारे घर के कामकाज मेरे ही जिम्मा थे और सौदा लाने के बाद अब खाना भी तैयार करना था। मेरा दिल बुरी तरह जख्मी हो चुका था। बचपन से लेकर आज तक मैं यही सब कुछ सुनती आई थी। मामी को हमेशा ही ऐसा लगता था कि मैं अपनी माँ की तरह ही उनके लिए बदनामी का सबब बन जाऊंगी। सारा वक्त ऐसे ही छुपकर आंसू बहाते गुजर गया था। शान मामी को ठंडा करवाने के बाद मेरे पास आया था और उसने मुझे समझाने की कोशिश की थी कि मामी दिल की बुरी नहीं है, बस जबान की थोड़ी कड़वी है और वो भी जमाने की वजह से, क्योंकि लोग मेरी माँ के बारे में तरह तरह की बातें करते हैं। बस ये उन्हीं बातों का असर है। शान की बात सुनकर मैं धीरे से मुस्कुरा दी थी। इस घर में एक वही तो था जो मेरे दर्द को समझता था और हमेशा मेरा सहारा बनता था। मेरे दिल में शान के लिए खास जज्बात तो न थे, लेकिन मैं उसकी बहुत इज्जत करती थी, क्योंकि उसकी वजह से ही मुझे इस घर में थोड़ी बहुत जगह मिली हुई थी। सारा दिन की थकी हारी मैं कामों से फ्री होती तो स्टोर में पड़ी चारपाई पर आकर लेट जाती, क्योंकि यही मेरा एकलौता मस्कन था। मैंने अपनी जिंदगी के चौदह पंद्रह साल इसी चारपाई पर इसी स्टोर रूम में तन्हा गुजारे थे।
जब तक मेरी नानी जिंदा थी मैं उनके साथ उनके कमरे में रहती थी, लेकिन उनके इंतकाल के बाद मैंने वो कमरा शान को दे दिया और मुझे यहाँ इसमें जगह मिल गई और मैंने खामोशी से इस तब्दीली को कबूल कर लिया था। अगली सुबह मैं फिर मामी की बातें सुनने और अपनी जिम्मेदारियां निभाने के लिए स्टोर से बाहर निकली तो मुझे देखते ही मामी गुस्से से कहने लगी कि नाश्ते का वक्त होने वाला है और तेरी नींद पूरी नहीं होती, अब जल्दी से मेरे और अपने मामू के लिए नाश्ता बना दे। मैं नाश्ता बनाकर उनके कमरे में लेकर गई तो मामी के हाथ में पाँच हजार का नोट था। मामू बहुत ही मोहब्बत भरी नज़रों से उनकी तरफ देख रहे थे और कह रहे थे, बस रशीदा, तू इसी तरह मेरी खुशी का ख्याल रख, मैं तुझ पर ऐसे ही नोट वार दूंगा। उन पाँच हजार के नोटों पर नज़र पड़ते ही मेरे दिमाग में वो जोड़ा चला आया था जो अब तक मेरी आंखों में समाया हुआ था। एक लम्हे के लिए मेरा दिल चाहा कि मामी के हाथों से वो नोट छीन लूं और अपनी ख्वाहिश पूरी कर लूं। लेकिन ना ही मुझ में इतनी हिम्मत थी और ना ही कभी मामी मुझे ऐसा करने दे सकती थी। वो तो मामू अगर मुझे कभी पचास रुपये भी देते तो उस पर भी कड़ी नजर रखती और और मामू को खूब खरी खोटी बातें सुना देती। मैंने ललचाई हुई नजरों से उस नोट की तरफ देखा और वापस लौट आई। बाकी का सारा वक्त मैं यही सोचती रही थी कि मामी ऐसा क्या करती थी। तो जो मामू हर जुमेरात उन्हें सुबह ही सुबह पांच हजार दे दिया करते थे, मुझे भी अब पांच हजार चाहिए थी। अगर मामू मामी को बगैर किसी जरूरत के इतने पैसे दे सकते थे तो मुझे क्यों नहीं? मामू नाश्ता करके कमरे से बाहर निकले। मैंने डरते डरते उनसे कह दिया तो मैंने भी डरते डरते उनसे कह दिया कि मामू मुझे भी पांच हजार चाहिए। मामू ने तीखी नजरों से मेरी तरफ देखा और कहने लगी, खैरियत तो है सुमेरा, तुझे इतने पैसों की क्या जरूरत आ गई है? तुझे इस घर में किस चीज की कमी है? मामू की इस बात पर मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं। ना चाहते हुए भी मैंने तल्ख लहजे में कह दिया कि यहाँ तो मुझे दो वक्त की रोटी ही बड़ी मुश्किल से मिलती है, बाकी ज़रूरियात तो दूर की बात और ख्वाहिशात के बारे में तो मैं तस्वर भी नहीं कर सकती। मेरे जुमले सुनकर जहां मामू के चेहरे का रंग बदल गया था, वहीं पीछे से आती मेरी मामी से मेरी यह सच्ची बात हजम नहीं हो सकी थी और उन्होंने एक जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर भी मारा और कहने लगी, देखा, मैंने कहा था ना, आपकी भांजी बड़ी बदबख्त है, आज आपने खुद इसकी जबान देख ली है ना। जब ये आपसे इस तरह बात कर सकती है तो सोचिए आपके पीछे मेरे साथ कैसे जबान दराजी करती होगी। मामी की आंखों में झूठे आंसू आ गए थे और वो मामू के सामने खुद को मजलूम साबित करते हुए कह रही थी, देखा आपने, हमने इसके खातिर क्या कुछ नहीं किया और आज ये हमारे मुंह पर थूक रही है। मामी की बात पर सर हिलाते हुए मामू कहने लगे, हाँ रशीदा, वाकई ये तो बड़ी बदजुबान हो गई है, इसे तो छोटे बड़े का लिहाज भी नहीं रहा। मामू मुझे बातें सुनाकर घर से निकल गए और उनके जाते ही मामी ने मुझे कड़ी नजरों से घूरा और कहने लगी कि खबरदार, जो आज के बाद अपने मामू के सामने कोई बात की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मामू मामी के इस रवैये पर मेरा दिल कटकर रह गया था। मैंने तो ऐसे ही बस मामू को अपना समझकर उनसे पैसे मांग लिए थे।
मुझे क्या पता था कि वो मुझे मेरी हैसियत याद दिला देंगे। मामी तो गैर थी, लेकिन मामू तो मेरा सगा खून थे। फिर वो मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते थे? वो सुर्ख जोड़ा पहले मेरी ख्वाहिश थी, लेकिन अब मेरी जिद बन चुका था। मैं आज तक खामोशी से अपनी ख्वाहिशों को कुर्बान करते आई थी। लेकिन आज मामू मामी के रवैये ने मुझे बागी बना दिया था और मैंने सोच लिया था कि उसे खरीदने के लिए मैं किसी भी तरह पांच हजार हासिल करके रहूंगी। मैंने आज तक कोई गलत बात नहीं की थी और ना ही कोई गुनाह किया था, तो फिर मुझे किस बात की सजा मिल रही थी? बहुत छोटी सी उम्र से मैं घर के सारे कामकाज कर रही थी। मैंने मामी की जगह उस घर को संभाला हुआ था और उसके बावजूद भी आज मुझे ये सिला मिला था कि एक छोटी सी ख्वाहिश पर मेरे मुंह पर तमाचा लगा दिया गया था। मैं बावर्ची खाने में ही बैठकर ज़रू कतार रो रही थी। अपनी माँ का धुंधला धुंधला सा अक्स मुझे याद आ रहा था। मुझे तो मेरी माँ का असल चेहरा भी याद नहीं रहा था। मैं सिर्फ पांच साल की थी जब मेरी माँ मुझे लेकर इस घर में चली आई थी, क्योंकि मेरे बाप ने मेरी माँ को छोड़ दिया था। मेरी मामी तो उस वक्त भी मेरी माँ और मुझे इस घर में रखने को राजी नहीं थी, लेकिन मेरी नानी जिंदा थी और यह घर उनका था। उनके होते हुए मामी को यह अधिकार हासिल नहीं था कि वो हमारी जिंदगी का फैसला करती और इसीलिए ज़बरदस्ती उन्हें हमें बर्दाश्त करना पड़ा था। मैं नहीं जानती थी कि मेरे बाप ने मेरी माँ को क्यों छोड़ा था, लेकिन मेरी मामी अक्सर दबे दबे लफ्जों में मेरी माँ के लिए बुरे अल्फाज निकालती और कहती है कि मेरे बाप ने मेरी माँ के किरदार की वजह से उन्हें छोड़ा है। मेरी माँ हमेशा खामोश रहती। उन्होंने कभी मामी के इल्ज़ामात को नहीं झुठलाया था और ना ही कभी मामी से ज़बान दाराजी की थी। वो या तो मुझे लेकर कमरे में बंद हो जाती या फिर घर के कामों में लगी रहती थी। मैं जब भी शान के साथ खेल कूद करती या शान हमारे कमरे की तरफ आता तो मामी का गुस्सा देखने लायक होता। वो मुझे मारने के लिए दौड़ी चली आती तो कभी शान का हाथ पकड़कर उसे कमरे में ले जाती। यहाँ तक कि मेरी माँ ने मुझे सख्ती से मना कर दिया कि मैं शान के साथ खेलना कूदना बंद कर दूं। घर में एक अजीब सी टेंशन और घुटन का माहौल था। मेरे मामू भी मेरी अम्मा से ज्यादा बातचीत नहीं करते थे। एक नानी ही थी जो इस घर में हमारी अपनी थी। एक साल इसी तरह रहते रहते गुजर गया और फिर एक दिन मुझे पता चला कि मेरी माँ को दुल्हन बनाया गया है। मैं अपनी माँ को देखकर बहुत खुश थी, लेकिन उस दिन मेरी माँ के चेहरे का रंग फीका पड़ा हुआ था। ना उनके चेहरे पर कोई खुशी थी और ना ही जिंदगी के कोई आसार। ऐसा लगता था जैसे उन्हें जिंदा दर गौर कर दिया गया हो। मुझे आज भी अच्छी तरह याद था कि मेरी माँ ने उस रोज मुझे अपनी गोद में उठाया था और चूमते हुए कहा था कि रिश्ते वैसे नहीं होते जैसे नजर आते हैं, इसीलिए तुम मेरी तरह धोखा न खाना और हमेशा एहतियात करना।
मुझे मेरी माँ की बातों का मतलब समझ नहीं आया था। वो दुल्हन बनी इतनी खूबसूरत लग रही थी तो फिर खुश क्यों नहीं थी? लेकिन रुखसती के बाद मुझे एहसास हुआ कि मैं अपनी माँ से बिछड़ने वाली हूँ, वाली मेरी नानी ने मुझे सीने से लगा लिया था और मेरी माँ को रुखसत कर दिया था। मैं तड़प तड़प कर रो रही थी, लेकिन ना ही मेरी माँ मुझे अपने साथ लेकर गई थी और ना ही नानी ने मुझे मेरी माँ के पास भेजा था। वो आखिरी दिन था जब मैंने अपनी माँ को देखा था, क्योंकि उसके बाद मेरी माँ कभी पलट कर हमारी दहलीज पर नहीं आई थी। कभी कभी मैं सोचती हूँ कि मेरी माँ कितनी बेरहम और बेहिस थी, जिसे अपनी इकलौती बेटी की याद ना सताती थी, या फिर शायद मामी ठीक ही कहती थी कि मेरी माँ अपने आशना के साथ शादी करके जा चुकी थी, जिसके लिए उसने मेरे बाप को छोड़ा था। मेरी माँ ने कभी पलटकर ये तक नहीं पूछा था कि मैं ज़िंदा भी हूँ या नहीं, और मामी मामू के रहमोकरम पर आ गई थी। जब तक नानी ज़िंदा थी, उनका रवैया मेरे साथ फिर भी बेहतर था। लेकिन नानी के मरते ही उन दोनों ने तोते की तरह आँखें फेर ली थीं। बाद में मुझे दो वक्त की रोटी इस तरह खिलाती जैसे ही एहसान कर रही हो, और बदले में मैं सारे घर के कामकाज भी करती और मामी की खिदमत भी। छोटी छोटी बात पर मामी मुझ पर हाथ उठाने से भी परहेज न करती थी और खासकर शान के मामले में तो वो बेइंतहा गुस्सा करती थी। जब भी शान मेरे करीब आता या मुझसे बात करता तो मामी सारा घर सर पर उठा लेती और मेरे किरदार के हवाले से ऐसी बातें करती कि मैं अपने कानों में उंगलियाँ डालने पर मजबूर हो जाती और मामी के इसी रवैये की वजह से मैं खुद ही शान से दूर होती चली गई थी। लेकिन मैं इंसान थी, कब तक छोटी छोटी चीज़ों के लिए तरसते हुए ज़िंदगी गुजार सकती थी। मेरा भी खुशियों पर हक था। मेरा भी दिल चाहता था कि मेरी ज़िंदगी भी दूसरी लड़कियों की तरह खूबसूरत हो जाए और जब से मैंने वो सुर्ख जोड़ा देखा था, मेरा दिल और दिमाग वहीं रह गया था और उसी जोड़े के लिए पैसे मांगने पर जिस तरह मामी ने मुझे मेरी औकात याद दिलाई थी, मेरे दिल में एक आग सुलग उठी थी और मैंने सोच लिया था कि मैं किसी भी तरह पाँच हज़ार हासिल करके रहूँगी और मेरे नज़दीक उसका एक ही एहसास था कि मैं मामी की जगह मामू के पास चली जाऊँ और यह जानने की कोशिश करूँ कि वो किस बात से खुश होकर मामी को पाँच हज़ार देते हैं। फिर मैं भी वही काम करूँगी तो शायद मुझे भी इतने पैसे मिल जाए। यह सोच मेरे दिमाग में जड़ पकड़ चुकी थी और मैं दिन रात यही सोचती रही थी कि किस तरह मामी की जगह खुद मामू के कमरे में चली जाऊँ। और फिर एक दिन जब मामी ने मुझे सौदा लेने के लिए बाज़ार भेजा तो मैंने अपने जमा शुदा पैसों से नींद की दवाई खरीद ली। अब मुझे बुध और जुमेरात की दरमियानी रात का इंतज़ार था और जब वो रात आई तो मैंने मामी के दूध के गिलास में नींद की दवा मिलाकर उन्हें पीला दी और फिर इंतज़ार करने लगी कि कब मामी सो जाए। वो अपने कमरे में जाने से पहले लाउंज में लेटकर टीवी देखा करती थी। आज भी दूध पीने के बाद मामी लेटकर टीवी देख रही थी कि उन्हें उसी सोफे पर नींद लग गई।
मैं तो मौके की ताक में थी जब मैंने देखा कि वो गहरी नींद में सो गई है। मैंने उनका वजूद घसीटा और स्टोर रूम में लाकर अपनी चारपाई पर लिटा दिया और मैंने उनकी अलमारी से उनका ही एक जोड़ा निकालकर पहन लिया। मामू रात को देर से घर आते थे और उनके आने से पहले ही मैं उनके बिस्तर पर मामी की जगह ले चुकी थी। मैंने एक बड़े से दुपट्टे को भरकर अपने मुंह तक ओढ़ लिया था और अपने बालों में मामी की तरह का ही जोड़ा बना लिया था। मुझे बहुत ज्यादा घबराहट भी हो रही थी क्योंकि मैं बिना सोचे समझे इस कमरे में चली आई थी। मुझे तो ये तक मालूम नहीं था कि यहाँ क्या होने वाला है। काफी देर बाद जब मामू कमरे में आए तो आवाज देकर कहने लगे, रशीदा, आज क्या जल्दी सो गई हो? मैंने हल्की सी आवाज निकाली और कहा कि नहीं जाग रही हूं। ये सुनकर मामू ने एक ऐसी बात कही कि मेरे होश उड़ गए। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं मामू की बात का क्या जवाब दूं। वो तो मुझे मामी समझकर वो कुछ कह बैठे थे जिसका मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। मेरी आंखों के सामने अंधेरा सा आने लगा था। मेरे मामू किस कदर गिरे हुए इंसान थे, मैं सोच भी नहीं सकती थी। मुझे मामी समझकर मामू मेरे करीब आए और जैसे ही मेरी चेहरे से कपड़ा हटाया तो उनके चेहरे का रंग उड़ गया और वो गुस्से में कहने लगे, तुम यहाँ क्या कर रही हो? मेरी आंखों से टप टप आंसू गिरने लगे और मैंने कहा कि मैं जान गई हूं कि आप मामी को पांच हजार क्यों देते थे। आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? मैं आपका अपना खून हूं और आपने तो मेरे ही साथ इतना बड़ा धोखा कर दिया। मेरी बात सुनकर मामू सर झुका गए और कहने लगे, तेरी माँ हमेशा से हमारी खाला के बेटे फरहान से मोहब्बत करती थी और वो नहीं चाहती थी कि उसकी शादी कहीं और हो, लेकिन मेरे और फरहान के दरमियान किसी बात पर कोई झगड़ा हो गया था और इसीलिए मैंने तेरी माँ की शादी फरहान से न करवाकर अपने एक दोस्त से कर दी। तेरी माँ बहुत सीधी सादी थी। उसने मेरे फैसले के आगे सर झुका दिया और खामोशी से तेरे बाप के साथ गुजारा करने लगी। लेकिन तेरा बाप एक वहशी दरिंदा साबित हुआ था जो हर छोटी से छोटी बात पर तेरी माँ को मारा करता था और उसे फरहान के हवाले से भी ना जाने कैसे खबर मिल गई थी। इसलिए वो तेरी माँ पर शक करने लगा था और उसी शक में एक दिन उसने तेरी माँ को तलाक दे दी थी। तेरी माँ तुझे गोद में उठाए जब इस घर में वापस आई तो यह बात तेरी मामी से बर्दाश्त ना हुई और तेरी मामी ने मुझे कहा कि अगर मैंने तेरी माँ को जल्दी रुखसत ना किया तो हमें जायदाद के हिस्से बंटवारे करने पड़ जाएंगे। मैं नहीं चाहता था कि मैं इतनी बड़ी जायदाद के बंटवारे करूं।
इसलिए मैंने तेरी मामी से कहा कि वो तेरी माँ के लिए जल्द से जल्द कोई अच्छा सा रिश्ता तलाश कर दे। तेरे मामी ने अपने पागल भाई से तेरी माँ का रिश्ता तय कर दिया और तेरी नानी की एक न चलने दी।
नानी ने बहुत कहा कि वो एक नफ्सियाती आदमी से अपनी बेटी को रुखसत नहीं कर सकती, लेकिन तेरी मामी ने नानी को यही समझाया कि एक बेटी की माँ से कोई शादी नहीं करेगा। अच्छा है कि जल्द से जल्द उसका घर बस जाए। वैसे भी मेरे भाई का इलाज चल रहा है। नानी ना चाहते हुए भी तेरी माँ की शादी तेरी ही मामी के पागल भाई से करवा दी, क्योंकि तेरी मामी ने तेरी माँ और फरहान की मोहब्बत के किस्से सारे जमाने में फैला दिए थे। पर सबको यही बताया था कि तेरी माँ की तलाक फरहान की वजह से हुई है, जबकि सच तो ये था कि तेरा पहला बाप एक जालिम और वहसी इंसान था। तेरी माँ इस घर से रुखसत होकर क्या गई, तेरी मामी ने उसे कभी यहाँ पलटकर आने ही ना दिया। तेरी नानी ने मरते मरते आधी जायदाद तेरे नाम और आधी जायदाद मेरे नाम लगा दी और इस बात की वजह से तेरी मामी तुझे बर्दाश्त करने पर मजबूर हो गई, क्योंकि तेरी मामी नहीं चाहती थी कि तू इतनी आसानी से आधी जायदाद हासिल कर लें। और इसीलिए तेरी मामी ने ये मंसूबा बनाया कि मैं हर जुमेरात तेरे सामने तेरी मामी को पांच हजार दूंगा और तू जो जरूरियात और ख्वाहिशात की मारी है, खुद ब खुद लालच में आकर कोई ना कोई उल्टा काम जरूर करेगी। तेरी मामी खुद ही मुझे हर रात आठ सात हजार देती और वही आठ सात हजार मैं सुबह तेरी मामी को लौटा दिया करता। तेरी मामी को लगा था कि तू उन पैसों को चुराने की कोशिश करेगी और हम तुझ पर चोरी का मुकदमा करवा देंगे, या फिर जब ये बात शान को पता चलेगी तो उसके दिल से तेरी मोहब्बत भी उतर जाएगी और तुझे इस घर से निकालने में भी हमें आसानी होगी। लेकिन तूने तो अपनी मामी की जगह रात को इस कमरे में आकर हमारा सारा मंसूबा ही नाकाम कर दिया
और सच जान गई। दरअसल मामू ने कमरे में आते ही आवाज देकर मुझे कहा था कि रशीदा चल, वही पांच हजार मुझे वापस कर दें, ताकि सुबह सुबह मैं अपनी भांजी के सामने तुझे वो पैसे देकर उसके दिल में लालच डाल सकूं। मैं जान गई थी कि मामू मामी ने ये सब कुछ जानबूझकर किया था। मुझे तो ये भी मालूम नहीं था कि मेरे नाम पर आधी जायदाद है तो मुझे भला इस जायदाद की लालच कैसे हो सकती थी। मैंने रोते हुए मामू से कहा कि आप इस कदर गिरे हुए हो सकते हैं, मैं सोच भी नहीं सकती थी कि जायदाद के लालच में आपने अपनी बहन की शादी एक नफ्सियाती आदमी से करवा दी, उसे अपनी ही बेटी से दूर कर दिया और जायदाद के लालच में आप मुझे चोर साबित करना चाहते थे। क्या ये जायदाद आपके लिए रिश्तों से ज्यादा कीमती हो गई थी?
अगर आप अपनी बहन की शादी किसी अच्छी जगह करवा कर मुझे भी उसके साथ ही भेज देते तो शायद नानी कभी आधी जायदाद मेरे नाम करने के बारे में सोचती ही ना और वो खुद आपको खुशी खुशी सब कुछ दे देती, लेकिन ये सब आपके लालच की वजह से हुआ है। मेरी बात सुनकर मामू का सर शर्म से झुक गया। मैंने मामू से कहा कि आप कागजात तैयार करवा दें, मैं आपको आपकी सारी जायदाद वापस कर देती हूँ। मुझे एक रुपया भी नहीं चाहिए। मैं तो बस कुछ ज़रूरियात और इज्जत की मोहताज थी और अगर आप खुश दिली से मेरी ज़रूरियात पूरी कर देते और बार बार मुझे और मेरी माँ को बद किरदार ना ठहराते तो शायद मैं कभी ऐसा कदम भी ना उठाती।
मैं रोते हुए मामू के कमरे से निकल आई थी। मामी अब तक मेरे कमरे में बेहोश पड़ी हुई थी। जायदाद के लालच में जो कुछ मेरे मामू मामी ने किया था, वो नाकाबिले यकीन था, लेकिन ये दुनिया इतनी ही खुदगर्ज और लालची हो चुकी है। मैंने खुशी खुशी अपनी जायदाद मामू के हवाले कर दी थी और उनसे कहकर खुद अपनी माँ के घर चली आई थी। वो अपने शौहर के साथ एक मुश्किल ज़िंदगी गुजार रही थी और मैंने सोच लिया था, क्या अब मैं उनके साथ रहकर उनके दुखों में उनकी साथी बन जाऊँगी? क्या आप लोगों ने कभी सगे रिश्तों को इतना बेअतबार देखा है कि जायदाद की लालच में वो आपकी ज़िंदगी तबाह करने पर तुल जाए?